वेलकम एवरीवन तो आज हम लोग देखेंगे Teaching Aptitude का फोर्थ पार्ट जो कि लेवल्स ऑफ टीचिंग। तो लेवल्स ऑफ टीचिंग की अगर बात की जाए तो आप अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखेंगे तो उसमें हर एक साल लेवल्स ऑफ टीचिंग से क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो ये पार्ट फोर है। इसके पहले तीन वीडियोस है, वो अगर आपको देखना है तो आपको डिस्क्रिप्शन में Playlist का लिंक दे दूंगा, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। और इस लेक्चर का अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल Impatica Klasse से आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहीं पे मैं पीडीएफ जो है अपलोड कर देता हूँ और वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, क्योंकि यही है मेरा सोर्स ऑफ मोटिवेशन। तो लाइक से मुझे काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए पहले लेवल के बारे में बात करते हैं। पहला है आपका autonomous development level. Autonomous development level अगर बात किया जाए तो हम लोग जब बचपन में होते हैं, जैसे आपका हो गया प्री स्कूल या फिर नर्सरी, जब पहले हम लोग को स्कूल के एजुकेशन सिस्टम में भेजा जाता है, उस टाइम पर जो एजुकेशन होता है उसे कहा जाता है ऑटोनोमस डेवलपमेंट लेवल। इस टाइम में हम लोग को कोई पढ़ाई नहीं करवाया जाता है। अगर आपको पता होगा, हम लोग को सिखाया जाता है कि डायरेक्शन कौन सा है, कौन सा नॉर्थ है, साउथ है, ईस्ट वेस्ट, दोस्तों से कैसे बात किया जाता है, दोस्तों के साथ कब खेला जाता है, टिफिन ब्रेक कब लिया जाता है, ये सब हम लोग को सिखाया जाता है ऑटोनोमस डेवलपमेंट लेवल पे। हम लोग के पेरेंट्स का नाम क्या है, पेरेंट्स क्या काम करते हैं, ये सब चीज़ें हम लोग को सिखाया जाता है। तो इसीलिए इसे कहा जाता है स्टूडेंट सेंट्रिक अप्रोच। अब इसका मतलब क्या है? स्टूडेंट सेंट्रिक अप्रोच मतलब जब एजुकेशन होता है उसका मेन फोकस जो देखा जाता है वो स्टूडेंट के डेवलपमेंट के ऊपर देखा जाता है, इसलिए इसे कहा जाता है स्टूडेंट सेंट्रिक अप्रोच। इसके बाद हम लोग का जो होता है वो होता है आपका मेमोरी लेवल। तो मेमोरी लेवल की अगर बात की जाए तो मेमोरी लेवल के बारे में किसने बताया था? तो यहाँ पर मेमोरी लेवल का जो कॉन्सेप्ट है वो दिया था आपके हर्बर्ट ने। तो हम लोग जब स्कूल में एडमिशन लेते हैं, फिर आपके मिडिल स्कूल मान लीजिए क्लास फोर और फाइव तक पढ़ाई कर लेते हैं, तब स्टार्ट होता है हम लोग का मेमोरी लेवल। मेमोरी लेवल में क्या होता है? मेमोरी लेवल में हम लोग रोट लर्निंग करते हैं। तो रोट लर्निंग का मतलब क्या है? रोट लर्निंग का मतलब होता है रट्टा मारना। रट्टा मारना कोई इंग्लिश में कहा जाता है आपका रोट लर्निंग। जैसे देखिए मिडिल लेवल में क्या होता है आपका, हम्म, कोई एक सब्जेक्ट है, मान लीजिए फिजिक्स सब्जेक्ट है। फिजिक्स के सब्जेक्ट में आपका हम लोग को पढ़ना होगा फ्रिक्शन। तो फ्रिक्शन में हम लोग क्या पढ़ते हैं? तो फ्रिक्शन में हम लोग इसका डेफिनेशन याद कर लेते हैं।
तो ये हो गया मेमोरी लेवल। जब हम लोग किसी यूजफुल चीज़ या फिर एडुकेशन का रिलेटेड मटेरियल को याद कर लेते हैं, तब उससे कहा जाता है मिडिल स्कूल लेवल या फिर मेमोरी लेवल, और उस प्रोसेस को कहा जाता है आपका रोट लर्निंग, मतलब होता है रट्टा मारना। और ये जो प्रोसेस है ये पूरा तरीके से टीचर सेंट्रिक है। आप क्लास फोर और फाइव में याद ही होगा, टीचर होते थे और बहुत सारे हम लोग क्लास में स्टूडेंट्स होते थे। तो टीचर जो बोर्ड में लिख देते थे उसी को हम लोग कॉपी डाउन करते थे, टीचर जो बोलते थे याद करते थे और फिर एग्जाम में उसको लिख देते थे। तो ये होता है आपका मेमोरी लेवल पे। और ये पूरा कंट्रोल कौन करता है? टीचर कंट्रोल करते हैं। तो इसलिए का, इसे कहा जाता है टीचिंग सेंट्रिक मेथड या फिर टीचर सेंटर्ड मेथड। इसके बाद जब हम लोग आपके हाई स्कूल में पहुंचते हैं तब कहा जाता है आपका अंडरस्टैंडिंग लेवल। ये मान लीजिए आपके क्लास एट से ट्वेल्थ तक चलता है। इस थ्योरी को किसने दिया था? अंडरस्टैंडिंग लेवल के थ्योरी को दिया था आपके मॉरिसन ने। तो अंडरस्टैंडिंग लेवल में हम लोग रोट लर्निंग भी करते हैं और कुछ समझते भी हैं, इसलिए इसमें मिक्स्ड मेथड यूज किया जाता है कि हम लोग रट्टा भी मारते हैं और फिर उसको समझते भी हैं। जैसे कि मान लीजिए हम लोग ने रट्टा मारा था किस बारे में, तो फ्रिक्शन के बारे में। फ्रिक्शन के बारे में। अब जो फ्रिक्शन का नियम है वो किसमें यूज होता है? आपके टायर्स में यूज होता है। जैसे कि आप लोग ने देखा होगा जो टायर्स होते हैं उनका जो सरफेस होता है वो काफ़ी रफ रखा जाता है। ये आप देख सकते हैं पिक्चर में, जो टायर का सरफेस है वो काफ़ी रफ रखा जाता है। ये रफ क्यों रखा जाता है? ताकि टायर्स का और रोड के बीच में एक फ्रिक्शन हो, टायर्स और रोड जो है उनके बीच में फ्रिक्शन हो और रोड्स में इजीली ब्रेक अप्लाई किया जा सके। इससे क्या होता है, एक्सीडेंट्स कम होते हैं। तो ये क्या हो गया अंडरस्टैंडिंग लेवल। जब आप समझते हो कि फ्रिक्शन किस लिए यूज़ किया जाता है आपके डेली लाइफ में और उसका क्या पर्पस है, तो उसे कहा जाता है अंडरस्टैंडिंग लेवल। जहाँ पर आपने फ्रिक्शन क्या उसका रट्टा भी मारा है और फ्रिक्शन के क्या यूज़ होते हैं उसको समझ भी लिया। ये देखिए जो ओल्ड टायर है उसमें ओल्ड टायर में जो सरफेस है वो रफ नहीं होता है और इसे डिस्कार्ड किया जाता है। क्यों? क्योंकि इसमें आपके इजीली ब्रेक्स नहीं लगते और जब ब्रेक नहीं लगते हैं तब होता है आपके एक्सीडेंट। तो यही होता है आपका मिक्स, जहाँ पर आप समझते भी हो और रट्टा भी मारते हो। और इसमें जो मेथड यूज़ किया जाता है वो होता है बोथ, जहाँ पर टीचर भी होते हैं और स्टूडेंट्स भी होते हैं। टीचर बता देते हैं कि क्या पढ़ना है, टीचर जो बता देते हैं कि क्या पढ़ना है और उसको पढ़ के अंडरस्टैंड करते हैं विथ एग्जाम्पल स्टूडेंट्स।
तो इसमें बहुत आपके टीचर्स भी रहते हैं और स्टूडेंट्स का भी कंट्रीब्यूशन होता है। तो ये है आपका अंडरस्टैंडिंग लेवल। फिर आता है आपका रिफ्लेक्टिव लेवल। रिफ्लेक्टिव लेवल की अगर बात की जाए तो इसका थ्योरी किसने दिया था? इसका थ्योरी दिया था आपके हंट ने। ये होता है आपका हाईएस्ट लेवल। आपके कॉलेजेस में पोस्ट ग्रेजुएशन पीएचडी में जब आप पढ़ाई करोगे तब होता है आपका रिफ्लेक्टिव लेवल पे पढ़ाई। रिफ्लेक्टिव लेवल पे पढ़ाई से क्या होता है, हम लोग कोई चीज़ को देखते हैं, फिर उसका बेटर यूज़ कैसे किया जाए, उसमें क्या प्रॉब्लम होता है, वो सब समझते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पर हम लोग ने देखा कि टायर्स के जो सरफेस होते हैं उन्हें रफ रखा जाता है, क्यों? ताकि उनमें फ्रिक्शन हो। अब टायर्स के दूसरे प्रॉब्लम्स क्या है? टायर्स के अगर प्रॉब्लम देखा जाए तो इसमें होता है आपका एयर लीक। हवा जो भरा जाता है इसमें काफ़ी एयर लीक होता है और सामने आपका कोई टायर रिपेयर का दुकान ना हो तो काफ़ी प्रॉब्लम होता है। तो यहाँ पर इसलिए क्या बनाया गया है आपके डक्टलेस टायर, सॉरी डक्ट नहीं होगा, ये है ट्यूबलेस टायर। ये ट्यूबलेस टायर क्या होते हैं? ट्यूबलेस टायर में आपका हवा जो है वो ज़्यादा आसानी से नहीं निकलता और हवा अगर निकल भी जाए तो आप उसे कुछ देर के लिए व्हीकल चला सकते हो। तो ये क्या हो गया, रिफ्लेक्टिव लेवल। जो एक चीज़ है टायर, टायर का हम लोग ने प्रॉब्लम पहले फाइंड आउट किया कि क्या प्रॉब्लम है, तो उसमें हवा जो है वो लीक होता है। तो हवा जो लीक होता है उसका प्रॉब्लम का हम लोग ने सॉल्यूशन निकाला कि हम लोग क्या करेंगे, तो हम लोग बनाएंगे ट्यूबलेस टायर्स। तो ये क्या हो गया, ये हो गया आपके हाईएस्ट लेवल पे। जब हम लोग चीज़ को एनालाइज करते हैं, एनालाइज करने का मतलब क्या हो गया कि एक चीज़ को समझते हैं, उसका प्रॉब्लम समझते हैं, एक चीज़ को देखते हैं, उसका प्रॉब्लम समझते हैं, फिर इसका सॉल्यूशन निकालने का ट्राई करते हैं। तो ये हो जाता है आपका रिफ्लेक्टिव लेवल और ये बिल्कुल स्टूडेंट सेंट्रिक है। जैसे किसी स्टूडेंट ने पहले प्रॉब्लम को देखा और फिर उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है उससे फाइंड आउट किया। जैसे कोई भी किताब में अगर देखेंगे तो उसमें पहले से आपके ट्यूबलेस टायर के बारे में नहीं दिया हुआ है, या फिर जो टायर्स होते हैं टायर्स में हवा निकलता है इनके बारे में नहीं दिया हुआ होता है। तो ये आपका बिल्कुल स्टूडेंट सेंट्रिक होता है, जहाँ पर एक पर्सनालिटी या फिर कोई इंडिविजुअल पर्सन खुद से प्रॉब्लम को सॉल्यूशन निकालता है और उस सॉल्यूशन का यूज़ हम लोग सब करते हैं। इसे कहा जाता है आपका रिफ्लेक्टिव लेवल, जहाँ पर हम लोग यूज़ करते हैं स्टूडेंट सेंट्रिक अप्रोच। तो चलिए एक बार इसे हम लोग रिवाइज करते हैं। यहाँ पर एक नया स्लाइड लेता हूँ।
ये कहाँ से आता है? तीन ब्लैक। देखिए हमारे जो स्टडीज़ है उसमें ये आप लोग नोट कर लीजिए, क्योंकि हर एक पॉइंट जो मैं लिखूँगा वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इससे चार लेवल में हम लोग डिवाइड करते हैं। सबसे पहला क्या है? सबसे पहला है ऑटोनॉमस। ऑटोनॉमस के बाद क्या आता है हम लोग का? तो ऑटोनॉमस के बाद आता है आपका मेमोरी। इसके बाद क्या है आपका? तो इसके बाद है आपका अंडरस्टैंडिंग। और आखिर में आपका रिफ्लेक्टिव। तो ये मेरे चार लेवल हो गए। पहला है ऑटोनॉमस, सेकंड में आपका मेमोरी, पहला है ऑटोनॉमस, सेकंड में मेमोरी, तीसरे में अंडरस्टैंडिंग और फोर्थ नंबर है रिफ्लेक्टिव। अब इसे एग्जाम्पल से समझते हैं। ऑटोनॉमस में क्या होता है? ऑटोनॉमस में हम लोग देखते हैं कार में क्या यूज़ किया जाता है। तो कार चलाने के लिए, कार, बाइक, साइकिल ये सब चलाने के लिए टायर्स यूज़ किया जाता है। तो इसमें क्या करते हैं हम लोग सराउंडिंग को समझते हैं ऑटोनॉमस लेवल पे। उसके बाद आते हैं हम लोग मेमोरी लेवल। मेमोरी लेवल पे अगर देखा जाएगा तो हम लोग समझेंगे कि कोई एक सब्जेक्ट है जैसे फिजिक्स। फिजिक्स में हम लोग को क्या पढ़ना है? तो फिजिक्स में हम लोग को पढ़ना है फ्रिक्शन। फ्रिक्शन में हम लोग क्या पढ़ेंगे? तो फ्रिक्शन का जो डेफिनेशन है उसे हम लोग याद कर लेंगे। तो हम लोग रट्टा मारते हैं यहाँ पर, जिसे इंग्लिश में कहा जाता है आपका रोट लर्निंग। तो ये होता है मेमोरी लेवल, जब हम लोग सराउंडिंग को याद कर लेते हैं या फिर रट्टा मारते हैं। फिर इसके बाद आता है आपका अंडरस्टैंडिंग लेवल। अंडरस्टैंडिंग लेवल पे अगर देखा जाए तो क्या करते हैं हम लोग ने सबसे पहले फ्रिक्शन जो है, फ्रिक्शन को रट्टा मार लिया। अब फ्रिक्शन का डेली लाइफ में हम लोग देखते हैं कि क्या यूज़ है। तो यूज़ क्या है, तो हम लोग देखते हैं फ्रिक्शन किसमें यूज़ होता है, टायर्स में। गाड़ी जो होता है, गाड़ी के टायर्स में फ्रिक्शन यूज़ किया जाता है, इसलिए टायर के सरफेस जो है उसे रफ रखा जाता है ताकि टायर और जो रास्ता है उसमें ब्रेक इजीली लग पाए और हम लोग एक्सीडेंट अवॉइड कर पाए। फिर आखिर में आता है आपका रिफ्लेक्टिव लेवल।
आखिर में आता है आपका रिफ्लेक्टिव लेवल। रिफ्लेक्टिव लेवल में क्या होता है? रिफ्लेक्टिव लेवल में हम लोग समझते हैं कि एक एग्जिस्टिंग चीज़ को क्या प्रॉब्लम हो सकता है। जैसे टायर, इसमें क्या प्रॉब्लम रह सकता है? तो प्रॉब्लम क्या है कि टायर का जो हवा जो है आसानी से निकल जाता है और इससे हम लोग गाड़ी नहीं चला पाते और काफ़ी प्रॉब्लम्स होते हैं। तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या निकाला गया है? इसका सॉल्यूशन निकाला गया है ट्यूबलेस टायर, जिसमें आपका हवा लीक जो होता है वो कम किया जाता है, मतलब कम होता है, और अगर हवा लीक हो भी जाए तो ये काफ़ी दूर तक चल सकता है। तो ये हो गए आपके फोर लेवल्स ऑफ एडुकेशन। इसमें पहला है ऑटोनोमस, सेकंड है मेमोरी, तीसरा है आपका अंडरस्टैंडिंग और चौथा है आपका रिफ्लेक्टिव। तो इसे आप एक शॉर्ट फॉर्म है उससे भी याद रख सकते हो, A M U R. चार लेवल को कैसे याद रखा जाता है? अमर। तो अमर अगर आप याद रखोगे और एक दो बार पढ़ लोगे तो आपको खुद से ये याद हो जाएगा। तो आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है। थैंक यू सो मच ये वीडियो देखने के लिए, और अगर आपको पसंद आया है तो श्योरली एक लाइक कर दीजिएगा, और अगर बहुत अच्छा लगा है ये वीडियो तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा, क्योंकि मैं हर एक कमेंट जो है उससे पढ़ता हूँ। और पीडीएफ अगर आप चाहिए, आपको चाहिए तो आप Impactica Klasse जो टेलीग्राम चैनल है जिसका लिंक मैं नीचे दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज का वीडियो यहीं तक था। थैंक यू सो मच ये वीडियो देखने के लिए, और हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में।